कैलेंडर हर साल बदल जाता है और तारीखें हर रोज, पर कुछ ऐसी भी तारीखें होती हैं जो इतिहास के पन्नों पर अंकित हो जाती हैं। ऐसी ही एक तारीख है 31 जुलाई 1880, जब हिंदी साहित्य के युग पुरुष उपन्यास सम्राट munshi premchand का इस धरती पर अवतरण हुआ। इस वीडियो में हम उसी कालजयी रचनाकार का जीवन परिचय प्राप्त करेंगे और जल्द ही आपसे बस इतना सा आग्रह है कि वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि अंत में आपको प्रेमचंद के जीवन से संबंधित कुछ वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की सूची मिलेगी। एक छोटी सी गुजारिश और है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसमें आपको कुछ मिली सेकंड्स का ही वक्त लगेगा, पर इससे हमारा हौसला बढ़ेगा और हम और भी ज़्यादा रिसर्च करके आपके लिए ज्ञानवर्धक वीडियोज लाते रहेंगे। और वीडियो अच्छा या बुरा जैसा भी लगे हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। चलिए सबसे पहले प्रेमचंद के प्रारंभिक जीवन पर नजर डालते हैं। 31 जुलाई 1880 को माता आनंदी देवी और पिता अजायब राय को एक पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई और उस बालक का नाम रखा गया धनपत राय। धनपत राय जमींदार घराने से थे। उनके पिता अजायब राय पेशे से डाक मुंशी और जाति से कायस्थ थे। पर उस समय किसे पता था कि यही बालक एक दिन जमींदारों और सवर्णों के अत्याचारों के विरोध में दलितों, वंचितों, शोषितों, मजदूरों और किसानों का सबसे बड़ा पक्षधर बनेगा और अपनी कलम की ताकत से समाज और साहित्य को एक नई दिशा देने वाला कालजयी कलमकार के रूप में उभरेगा और युगों युगों तक प्रेमचंद के नाम से जाना जाएगा। प्रेमचंद अपने माता-पिता की चौथी संतान थे और उन्हें उनके चाचा ने प्यार से नवाब राय नाम दिया था। प्रेमचंद ने जब शुरुआती दौर में कलम थामी तो वे नवाब राय के नाम से ही लिखा करते थे। प्रेमचंद का बचपन बनारस के पास बसे एक लमही नामक गांव में गुजरा, जहां हिंदू और मुस्लिम दोनों साथ-साथ रहा करते थे। और प्रेमचंद की प्रारंभिक शिक्षा लालपुर के एक मदरसे में हुई, जहां उन्होंने उर्दू और फारसी का ज्ञान अर्जित किया। यही कारण है कि प्रेमचंद के पूरे साहित्य में उर्दू फारसी की छाप हमें देखने को मिलती है। प्रेमचंद के साहित्य में मिलने वाली करुणा की धारा का स्रोत कहीं न कहीं उनका ही जीवन था। महज सात वर्ष की अवस्था में ही प्रेमचंद मातृहीन हो गए और पिता ने विमाता अर्थात सौतेली मां के दर्शन करा दिए। प्रेम के प्यासे प्रेमचंद को विमाता से केवल तिरस्कार ही मिला और पंद्रह वर्ष की उम्र जब प्रेमचंद ने बाल्यावस्था की सीमा से निकलकर किशोरावस्था की दहलीज पर कदम ही रखा था, उसी समय उनका विवाह उनकी उम्र से बड़ी उम्र की एक लड़की के साथ करा दिया गया। उस समय प्रेमचंद नौवीं कक्षा में ही पढ़ रहे थे जब उनका विवाह हो गया। प्रेमचंद के कंधे अभी पारिवारिक जिम्मेदारियों को संभालने के योग्य भी नहीं हुए थे कि उन पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। मात्र सोलह वर्ष की छोटी सी उम्र में ही पिता का साया उनके सर से अलविदा हो गया।
सोलह वर्षीय बालक के कंधे पर पारिवारिक जिम्मेदारियों का बोझ आ गया और उस बोझ को उठाने में प्रेमचंद के कदम लड़खड़ाने लगे और परिणाम स्वरूप उनके वैवाहिक जीवन में दरार पड़ने लगी। प्रेमचंद की पत्नी उम्र में उनसे बड़ी थी ही और देखने में भी उतने सुंदर नहीं थी, साथ ही उनका स्वभाव भी प्रेमचंद के अनुकूल नहीं था। परिणाम यही हुआ कि विवाह से प्रेम की जगह तनाव ही उत्पन्न हुआ और एक रोज किसी कारणवश प्रेमचंद की पत्नी रूठ कर मायके चली गई और फिर वापस कभी नहीं लौटी और नहीं प्रेमचंद ने अपनी ओर से कोई पहल की। इस प्रकार प्रेमचंद के इस रिश्ते का अंत यही हो गया। आगे चलकर प्रेमचंद ने शिवरानी देवी नामक एक बाल विधवा से पुनर्विवाह किया। आपको पता ही होगा कि शिवरानी देवी भी एक लेखिका थी और उन्होंने प्रेमचंद के जीवन पर एक किताब लिखी जिसका नाम था प्रेमचंद घर में। प्रेमचंद और शिवरानी देवी की तीन संतानें हुई, श्रीपत राय, अमृत राय और कमला देवी। सुनने को मिलता है कि एक बार प्रेमचंद को किसी लड़की से प्रेम भी हुआ था, पर जातीय बंदिशों के कारण वह प्रेम अंजाम तक नहीं पहुंच पाया। प्रेमचंद का पूरा जीवन संघर्षों से भरा था। पिता की मृत्यु के बाद आर्थिक संकटों से जूझते हुए प्रेमचंद ने ट्यूशन पढ़ाना प्रारंभ कर दिया, जिससे उन्हें मात्र पांच रुपए प्रतिमाह की आमदनी होती थी और किसी तरह से गुजर बसर चलता था। पर प्रेमचंद ने धनार्जन से अधिक महत्व ज्ञानार्जन को दिया और अपनी पढ़ाई जारी रखी। अठारह में उन्होंने मैट्रिक की परीक्षा पास की और बहराइच के एक स्कूल में सहायक शिक्षक के रूप में नियुक्त हो गए। प्रेमचंद गणित के मामले में कमजोर थे, जिसके कारण उन्हें इंटर की परीक्षा पास करने में बहुत कठिनाई हुई। मैट्रिक पास करने के 12 वर्ष बाद सन 1910 में उन्होंने दर्शन, अंग्रेजी, फारसी और इतिहास से इंटर की परीक्षा उत्तीर्ण की। इस बीच 1901 ईस्वी में ही उनके साहित्यिक जीवन का आरंभ भी हो गया था। शुरू में वे नवाब राय के नाम से लिखते थे। उनकी पहली उपलब्ध रचना असरार माबिद मानी जाती है, जो आवाज़ खल्क नामक उर्दू पत्रिका में प्रकाशित हुई थी। बाद में इसका हिंदी संस्करण देवस्थान रहस्य नाम से प्रकाशित हुआ। प्रेमचंद यानी नवाब राय के जीवन में सबसे बड़ा भूचाल तब आया जब 1909 ईस्वी में उन्होंने सोजे वतन नामक कहानी संग्रह का प्रकाशन किया। सोजे वतन, जिसका अर्थ होता है राष्ट्र का विलाप, इसमें पांच देशभक्ति कहानियों का संग्रह था। उस समय की अंग्रेजी हुकूमत को लगा कि इस तरह की कहानियां लोगों के अंदर विद्रोह की भावना पैदा कर सकती हैं, इसलिए सरकार ने उस कथा संग्रह की सारी प्रतियां जब्त कर ली और उन्हें आग के हवाले कर दिया। आप कल्पना भी नहीं कर सकते कि उस लेखक पर क्या गुजरी होगी जिसकी रचना के साथ ऐसा दुर्व्यवहार किया गया हो। सरकार ने प्रेमचंद को आगे से कलम न उठाने का फरमान भी सुना दिया, पर कलम का यह सिपाही इन छोटी मोटी बाधाओं से कहां घबराने वाला था।
चूँकि अब नवाब राय नाम ही अंग्रेज़ी हुकूमत की आँखों की किरकिरी बन चुका था, अतः धनपत राय ने अपने परम मित्र मुंशी दया नारायण निगम के सलाह पर प्रेमचंद नाम से लिखना प्रारंभ कर दिया। और प्रेमचंद नाम से उनकी पहली कहानी दिसंबर 1910 में जमाना पत्रिका में प्रकाशित हुई, जिसका नाम था बड़े घर की बेटी। और उसके बाद कहानियों और उपन्यासों का सिलसिला प्रेमचंद ने जीवन भर जारी रखा। प्रेमचंद अपने साहित्यिक सफ़र पर तो निरंतर आगे बढ़ ही रहे थे, वहीं दूसरी ओर सरकारी नौकरी पर भी थे। 1909 ईस्वी में उन्हें बदली करके महोबा भेज दिया गया और फिर शिक्षा विभाग के डिप्टी सब इंस्पेक्टर के पद पर नियुक्त करके हमीरपुर भेज दिया गया। 1916 ईस्वी में उनका तबादला गोरखपुर कर दिया गया। इसी बीच प्रेमचंद ने अपनी पढ़ाई जारी रखी और 1919 ईस्वी में इलाहाबाद विश्वविद्यालय से अंग्रेज़ी, फारसी और इतिहास विषय से बीए की डिग्री प्राप्त कर ली और इसके साथ ही उनकी पदोन्नति शिक्षा विभाग के डिप्टी इंस्पेक्टर के पद पर हो गई। अब धीरे धीरे प्रेमचंद की आर्थिक स्थिति पटरी पर आ ही रही थी कि 1920 ईस्वी में गांधी जी ने असहयोग आंदोलन का बिगुल फूंक दिया और प्रेमचंद गांधी जी से इतने प्रभावित हुए कि गांधी जी के आह्वान पर उन्होंने 1922 ईस्वी में नौकरी से त्यागपत्र दे दिया और वापस बनारस चले गए। इस दौरान वे माधुरी और मर्यादा जैसी पत्रिकाओं का संपादन कर रहे थे और किसी तरह जीवन यापन हो रहा था। तभी 1922 ईस्वी में चौरा चौरी कांड हुआ और महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया। जिस राष्ट्र यज्ञ में प्रेमचंद ने अपनी नौकरी की आहुति दे दी थी, उसकी यज्ञाग्नि एकाएक ठंडी पड़ गई। अब प्रेमचंद ने छापा खाना खोलने का निश्चय किया और अपने मित्र प्रवासी लाल के साथ मिलकर 1923 ईस्वी में सरस्वती प्रेस खरीद लिया तथा हंस एवं जागरण पत्रिकाओं का प्रकाशन प्रारंभ कर दिया। पर धीरे धीरे यह प्रेस घाटे में चला गया और प्रेमचंद के सर पर बहुत कर्ज आ गया। इस कर्ज की भरपाई के लिए प्रेमचंद ने सरस्वती प्रेस को बंद कर दिया और फ़िल्म नगरी मुंबई जाने का फैसला कर लिया। 31 मई 1934 को प्रेमचंद मुंबई आ गए और एक साल के अनुबंध पर सिनेटोन कंपनी के लिए पटकथा लिखने का प्रस्ताव स्वीकार कर लिया। प्रेमचंद की लिखी पहली फ़िल्म थी मजदूर, जिसमें प्रेमचंद के क्रांतिकारी विचार नज़र आ रहे थे। प्रेमचंद को पाठकों ने जितना पसंद किया, उतना दर्शकों ने नहीं किया। और माया नगरी की चकाचौंध भी सरल और सादे प्रेमचंद को रास नहीं आई, जिसके कारण प्रेमचंद एक साल का अनुबंध पूरा किए बिना ही 1935 में इलाहाबाद लौट आए, जहाँ उनके पुत्र अमृत राय पढ़ाई कर रहे थे। धीरे धीरे प्रेमचंद का स्वास्थ्य भी बिगड़ता गया। अब प्रेमचंद अपने जीवन के अंतिम प्रहर की ओर बढ़ रहे थे। प्रेमचंद के जीवन में साल 1936 बहुत महत्वपूर्ण रहा। इसी वर्ष भारत में मार्क्सवाद से प्रभावित होकर प्रगतिवादी साहित्य का उदय हो रहा था।
और भारत में प्रगतिशील लेखक संघ की पहली बैठक लखनऊ में हुई।
प्रेमचंद उस सभा के अध्यक्ष की भूमिका में थे। इसी वर्ष प्रेमचंद का सर्वाधिक चर्चित और लोकप्रिय उपन्यास गोदान भी प्रकाशित हुआ और उनकी प्रसिद्ध कहानी कफन भी इसी वर्ष छपी थी। और इसके साथ ही 8 अक्टूबर 1936 को प्रेमचंद ने भी कफन ओढ़ लिया और हिंदी जगत को प्रकाशित करने वाला यह सूर्य सर्वदा के लिए अस्त हो गया। इस प्रकार प्रेमचंद ने अपनी लौकिक लीला पूर्ण की। अंत में प्रेमचंद के जीवन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण।
होगी, उन्हें आप नोट कर लें। प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से यह बहुत महत्वपूर्ण है। बहुत बहुत धन्यवाद।